प्रेगनेंसी के दोराद महिलाओं को खुद के साथ ही गर्भ में पल रहे बच्चे की सेहत का पूरा ध्यान रखना होता है इस समय महिलाओं को डाइट में पॉष्टिक चीजों का सेवन करना चाहिए इस समय महिलाओं की lifestyle और diet का सर बच्चे के growth पर पड़ता है इसलिए doctors महिलाओं को dry fruits और nuts खानी की सलाह देते हैं साथी सबजियों में हरी सबजिया, गोबी और broccoli खाना फायदे मन्द होता है तो ऐसे में जानते हैं कि आखिर pregnancy में फूल गोबी खाने के क्या फायदे होते हैं सबसे पहला है पोशक तत्वों से भरपूर जी हाँ फूल गोबी पोशक तत्वों से भरपूर होती है इसमें विटामिन C, विटामिन K और फूल एट जैसे आविश्यक विटामिन्स होते हैं जो पेट में पल रहे आपके बच्चे की ग्रोथ के लिए एक एहम भूमेका निपाते हैं फूल एट विशेश रूप से बच्चे को निउरल ट्यूब दोशों को रोकने में महत्वपूर भूमेका निपाता है इसलिए महलाएं फूल गोबी का सीमित मात्र में सेवन कर सकती हैं अगला है पाच्चन स्वास्ते जे हां गर्भावस्ता के दौरान कब्स एक आम समस्या मानी जाती है जो अकसर हॉर्मोनल चेंजिज और बढ़ते गर्भाश्य के कारण होती है फूल गोबी में फाइबर की मात्रा जादा होती है इसलिए ये आपके डेजेशन को बहतर करता है और कप्स को रोपता है इसके साथी गोबी में मौजूद फाइबर के कारण आपको बार बार भूब भी नहीं लगती अगला आता है इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है जिया प्रेगनेंसी के दौरान मा और बच्चे दोनों की सुरक्षा के लिए इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉंग होना बहुत ज़रूरी है इसलिए अंटि ऑक्सिडेंट और फाइटो न्यूट्रियंट से भरपूर फूल गोभी प्रतिरक्षा प्रणाली यानि कि आपके इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉंग करती है साती संक्रमन और बिमारी उसे बचाती है प्रेगनेंसी के दौरान एक मजबूत इम्यूनिटी सिस्टम बनाना महिला और बच्चे दोनों के लिए जरूरी होता है इन सभी के लावा गर्भावस्ता के दौरान हाइब डड़ प्रेशर को आप कंट्रोल कर सकते है इसलिए आप गोभी का सेवन कर सकते है देखे ये सिच्वेशन प्रेगनेंट महिला और भ्रून के स्वास्ते के लिए गंभीर खत्रा पैदा कर सकती है इसलिए फूल गोभी में सोडियम की मात्रा कम और पोटेश्यम की मात्रा ज़्यादा होती है तो आप अपने प्रेगनेंसी पीरेट के दौरान इसका सेवन कर सकते है सबसे आखरी आता है कि pregnant lady को diabetes होने का खत्रा सबसे ज़ादा होता है ऐसे में महिलाओं की diet में full goby को शामिल किया जा सकता है full goby में glycemic index कम होता है और carbohydrate भी सबसे ज़ादा होता है इससे आपको diabetes का खत्रा कम होता है हाला कि full goby का 7C मित मात्रा में करना चाहिए pregnancy की दौरान महिलाओं के पाचन क्रिया पर इसका जादा pressure बनता है जिसकी वज़से gas भी create होती है लेकिन full goby खाने से आपको इनवे से कोई से भी problem नहीं हो सकती तो अमीद है आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और भी ऐसे वीडियो को देखने के लिए आप जुड़ रहे हमारे साथ तब तक के लिए नमस्कार